नमस्कार, मैं हूं लुभावना शर्मा और आप देख रहे हैं aawazindianews का खास प्रोग्राम।
बारिश होना एक आम बात है, लेकिन अगर वो पानी की हो तो। आप सोच रहे होंगे कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं। दरअसल में आपने अब तक कई बारिशों के बारे में सुना होगा, जैसे मछलियों की बारिश, केकड़ों की बारिश, पैसों की बारिश। ऐसी ही कई बारिशों के बारे में हम सभी ने सुना है, लेकिन कभी देखा नहीं। ये सब एक रहस्य की तरह है जो अनसुलझे हैं और आज फिर हम आपको बता रहे हैं एक ऐसी ही बारिश के बारे में। दरअसल 1876 में बाथ कंट्री के रंकिन में मीट की बारिश हुई थी। जी हाँ, यहाँ पर अचानक ही आसमान से मांस बरसने लगा, जिसे देखकर वहाँ हर कोई इंसान हैरान रह गया। किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये क्या हो रहा है। आसमान से अचानक ही मीट के छोटे-छोटे टुकड़े गिरने लगे, जिसे देखकर लोग शौक थे। उन्हें समझ ही नहीं आया कि ये बारिश कैसे हो रही है और कहाँ से हो रही है। वे अपनी आंखों पर यकीन करने को तैयार ही नहीं थे। ऐसे में ये मांस के टुकड़े नेवार्क साइंटिफिक एसोसिएशन ने चेक किए थे और बताया था कि ये किसी घोड़े के टुकड़े हैं, लेकिन ये अब तक नहीं समझ आ रहा कि इसकी बारिश कैसे हुई। अब तक इस बात को कोई समझ नहीं पाया और अब तक ये गुत्थी सुलझी ही नहीं। इसी के साथ कुछ वैज्ञानिकों का कहना ये भी था कि ये एक प्रकार का बैक्टीरिया है जो आसमान में जमा था और पानी के साथ नीचे आ गया। लेकिन लोग आज भी इस बारिश के बारे में सुनकर चौंक जाते हैं।
फिलहाल के लिए इस प्रोग्राम में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aawazindianews।